सो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? यार बहुत टाइम हो गया, I know JavaScript का कोई भी लेक्चर नहीं आया, रिएक्ट की कोई सीरीज़ नहीं आई। यार थोड़ा सा ना कंपनी वालों ने बुला लिया था ऑफिस, क्या कर सकते हैं, खैर कोई नहीं। सो, आज का हमारा टॉपिक क्या है कि आज हम आउटपुट बेस्ड question देखने वाले हैं ऑन जावास्क्रिप्ट। यार क्या होता है, देखो इंटरव्यू हुआ तुम्हारा, ठीक है, इंटरव्यू के अंदर सामने वाले बंदे ने तुमसे थ्योरेटिकल question पूछ लिए कि what is event loop and what is call back function, call back hell, set time out, set interval. लेकिन ये तो तुमने बता दिया, थ्योरेटिकली बता दिया कैसे क्या होता है, बट then आते हैं आउटपुट बेस्ड question कि यार देखो ये छोटा सा कोड का स्निपेट है एंड स्निपेट है एंड इसका तुम्हें आउटपुट बताना है, बस वहीं लग जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमने कोड किया है, एपीआई लिखी है, एपीआई कॉल लिखा है, ठीक है, एक्सप्रेस जेएस में हमने एपीआई भी लिखी है और हमने फंक्शन को कॉल किया है मैक्स, बस उससे ज़्यादा हमने कुछ नहीं किया, ठीक। तो अब आउटपुट बेस्ड question में क्या होता है, किसी ने पूछ लिया भाई ये सपोज कोई एग्जांपल के लिए seven less than six less than five, what is the output of this question. अब हमें क्या पता है, हमें मतलब ऐसा सच याद नहीं है यार कि लेफ्ट टू राइट वो आइटरेट होता है या फिर लेफ्ट टू राइट हम एक्सप्रेशन को रीड करते हैं, राइट। तो ये समस्या हो जाती है। तो इसके लिए देखो सिंपल सोल्यूशन है, प्रैक्टिस करो, ठीक। और प्रैक्टिस नहीं हो रही है ना, ये वीडियो कंप्लीट देख लो, कम से कम बीस question हम इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं, बीस से ज़्यादा करेंगे वीडियो लंबी हो जाएगी, तुम लोग देखना बंद कर दोगे, ठीक है। तो इस वीडियो में हम कंसोल की एप्लीकेशन खोलेंगे, सिंपल एक एचटीएमएल का पेज है, कोई भी कोड नहीं लिख रहा वी एस कोड वगैरह पे, हमारा कंसोल सबसे बढ़िया चीज़ है, ठीक है, यही खेल लेंगे हम जो भी है, ठीक है। तो कंसोल की एप्लीकेशन में हम रन करेंगे। अब यहाँ पे हमें question टाइप करना है और उसका पे आउटपुट लेना है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। अब यार देखो बीस सौ मैं भी याद करके नहीं बैठा हूँ, आई हैव द क्वेश्चंस, ठीक है। Okay, so let's start with very simple question, very very simple question, but it's not so simple, ठीक है। जैसे मान के चलो console dot log five less than six less than seven, sorry and हो गया। अब इसका आउटपुट क्या होगा, मैं एंटर कर दूंगा आउटपुट आ जाएगा, लेकिन पहले तुम लोग बताओ, मतलब कमेंट कर देना, ठीक है। इसका आउटपुट होगा ट्रू। रीज़न इज, सबसे पहले हम देख रहे हैं फाइव, ठीक है, क्योंकि ये लेफ्ट टू राइट रीड करता है जावास्क्रिप्ट के अंदर। फाइव से पहले सिक्स कंपेयर होगा, लेस देन है, हाँ भाई बिल्कुल है, ठीक है, ये ट्रू हो जाएगा। अब ट्रू लेस देन सेवन ये कंपेयर होगा, इसका आउटपुट है true and then less than seven, ठीक है, तो वो भी ट्रू हो जाएगा। एक बार चाहो तो ट्राई करके देख लो, console dot log true less than seven, output हो गया, ठीक है, क्योंकि वो लेफ्ट टू राइट रीड करता है उसको स्टेटमेंट को। अगर राइट टू लेफ्ट रीड करेगा तो इसका आंसर फॉल्स आएगा, राइट। चलो दूसरा question देखते हैं, बहुत बेसिक चीज़ें हैं यार। एक चलो एक और बेसिक question देखते हैं। स्टार्ट में बेसिक से कर रहा हूँ, बाद में तुम लोग ये ना कहना कि अरे यार अब तो क्या ही होगा हमारा, अभी लूप वगैरह मैं स्टार्ट कर दूंगा जब, ठीक है। जीरो जीरो इक्वल्स वन, ठीक है, एंड मतलब शिफ्ट एंटर दबा के डबल एंटर भी कर सकते हो, and one not equal to true, सॉरी ये फॉल्स होगा, ठीक है। अब बताओ इनके आउटपुट क्या आएंगे। Zero equal to equal equal false, false है, ऑफकोर्स है, क्योंकि ज़ीरो ट्रीट होता है एज अ फॉल्स। एंड क्या one not equal to two है, इसका आउटपुट क्या आएगा? अच्छा पहले तो इसका आउटपुट क्या आएगा, इसका आउटपुट आएगा ट्रू, ठीक है। क्यों? क्योंकि ज़ीरो फॉल्स की इक्वल है and one not equal to true, तो क्या वन इक्वल नहीं है ट्रू के? भाई वन इक्वल है ट्रू के, तो देखो पहले का आएगा ट्रू, नीचे का फॉल्स, सिंपल। वही question पूछे जाते हैं, ठीक है। चलो एक थोड़ा सा ट्रिकी question लेते हैं। सपोज करो यहाँ पे हमने वेरिएबल डाल दिया एक, लेट भी ले सकते हो, let f equal eight, okay, shift enter, console dot log, console dot log में तुम प्रिंट कर लो इलेवन प्लस फाइव प्लस, ठीक है, कहीं मुझसे गलती नहीं होगी इसके अंदर, चलो ये तो है भी नहीं इसके अंदर। इसका आउटपुट क्या होगा? इलेवन प्लस फाइव क्या हुआ? इलेवन प्लस फाइव हुआ sixteen, then plus five plus F, क्या आउटपुट होगा इसका? इसका आउटपुट है ट्वेंटी फोर। क्यों? अब हमने प्लस एफ लिख दिया, अगर हम प्लस एफ नहीं लिखते, सिंपल हम यहाँ पे एफ लिख देते वन सिक्सटी एट, तब उन्होंने कैरेक्टर की वैल्यू ले ली उसके, ठीक है। लेकिन जब हम प्लस फाइव लिखते हैं, प्लस एफ लिखते हैं, तो जावास्क्रिप्ट के अंदर अगर हम प्लस ऐड करोगे तो वो क्या करता है, ऑटोमेटिक आपकी स्ट्रिंग को नंबर में कन्वर्ट कर देता है। ये शायद बहुत लोगों को नहीं पता होगा, और पता है ईमानदारी छः महीने पहले मुझे भी नहीं पता था, ठीक है। So this is the JavaScript, okay. तो अगर ऐसे कोई दे देना question तो कंफ्यूज ना हो जाना कि क्या है यार ये प्लस एफ क्या दे दिया इसमें, कहीं इसका आउटपुट तुम लोग लिख दो eleven plus five sixteen, sixteen F हो गया ये, वाह, ठीक है। चलो दूसरा question लेते हैं, थोड़ा सा नॉर्मल question लेते हैं। एक काम करो, इसे क्लियर कर लो पहले, बहुत हो गया, इधर से क्लियर कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, टर्मिनल नहीं है ना ये, ठीक है। सो एक चलो स्ट्रिंग का question लेते हैं, कंसोल डॉट लॉग, ठीक है। अब इसके बाद है एप्पल डॉट स्प्लिट। जावास्क्रिप्ट के अंदर ना चीज़ें ऐसी है, इसका कोई हिसाब नहीं है। इसका आउटपुट क्या होगा? स्प्लिट फंक्शन क्या करता है पहले तो ये पता होना चाहिए आप लोगों को। स्प्लिट फंक्शन एक किसी भी स्ट्रिंग को, कोई स्ट्रिंग है आपकी, ठीक है, उसमें अगर स्प्लिट आप डिनोट करते हो तो स्प्लिट से वो जो भी आप यहाँ पे जैसे जो भी कैरेक्टर दोगे या स्पेस दोगे या कहीं स्पेस नहीं दोगे तो उसको ये कन्वर्ट कर देगा एरे के अंदर, ठीक है। तो अगर हम एप्पल को स्प्लिट कर रहे हैं विदाउट स्पेस, क्योंकि एप्पल पे कोई स्पेस है तो नहीं, अगर स्पेस कर भी देंगे तो कुछ आएगा नहीं, ठीक है। तो ये कन्वर्ट कर देगा आपके एप्पल को एक एरे के अंदर। अब आपका आउटपुट आएगा एरे। क्योंकि देखो बहुत से केसेस में क्या होता है, question बताऊँ मैं, उसका छोटा सा यूज़ है इसमें कि अगर जैसे कोई आपको बोले कि भाई एक स्ट्रिंग, स्ट्रिंग है, ठीक है, उसमें वर्ड्स है काफ़ी, जैसे my name is Kanhaiya Agarwal, please subscribe my YouTube channel and blah blah blah, मतलब फालतू की बातें छोड़ो, ठीक है। तो आपको क्या करना है, उस स्ट्रिंग को ना रिवर्स में प्रिंट करना है, ठीक है। जैसे मैं एक यहाँ पे स्ट्रिंग लिखूँ, अरे यार कहाँ जावा में घुस जाता हूँ मैं कभी कभी, hello my name is Kanhaiya, ठीक है। अब इसको आपको रिवर्स करना है, तो रिवर्स क्या होगा इसका, Kanhaiya is name my hello, ठीक है। अब सबसे पहले तो इसको एरे में कन्वर्ट करना है, ठीक। एरे में कन्वर्ट करने के लिए आप स्प्लिट यूज़ करेंगे जिसमें आप स्पेस का यूज़ करेंगे, राइट। यहाँ पे अगर आप इसको, जैसे मैंने ऐसे एक स्ट्रिंग ले ली, राइट। अब मैं इसको क्या करता हूँ, console dot log S dot split, ठीक है, देखते जाना, और कैरेक्टर में दे दिया स्पेस, ओके, एंड इसको प्रिंट कर दिया, ये बन गया एरे। अब इस एरे को रिवर्स प्रिंट करा दो, सिंपल सी बात। अरे ले लो यार, एंड टू एंड रुक जाओ। जैसे कंसोल डॉट लॉग की जगह ये ना, इसको वैल्यू को आप ले लो ए आर में ले लिया आपने, है ना, एरे भी लिख सकते थे, ए डॉट रिवर्स। ये देखो Kanhaiya is name my hello, मतलब तुम्हारा क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है डीएसए का यहाँ पे बेसिक सा, लेकिन कोई नहीं, प्रैक्टिस अच्छी करना जरूरी नहीं है कि यही क्वेश्चन आ जाए, समझ रहे हो। और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, लेकिन चलते हैं करके। ओके, एक एरे का ही चल रहा है तो एरे का ही क्वेश्चन ले लेते हैं। एरे का ही, हाँ चलो एरे का ही ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, चलेगा। तुम लोग तो भाई काफ़ी क्रिएट हो, कुछ भी कर सकते हो, एरे तो छोटी मोटी चीज़ें नहीं। सब्सक्राइब मत कर देना गलती से, है ना। अब मैंने क्या करा, कंसोल डॉट लॉग, है ना, एरे डॉट इंडेक्स ऑफ, इसमें कोई नंबर मिल रहा है 90। अब इसका आउटपुट क्या होगा, देखो यार सिंपल सी बात है, इंडेक्स ऑफ का बहुत ही अच्छा मतलब इंग्लिश में मीनिंग समझ में आ रहा है कि उसकी इंडेक्स क्या है। तो यहाँ पे ये फंक्शन डिनोट कर रहा है कि 19 की इंडेक्स क्या हो गई। अब तुम लोग बताओ पहली बार इंडेक्स क्या हो गई, 1 2 0 से स्टार्ट होता है, 0 1 2, ठीक है, 19। तो अगर मैं इसको प्रिंट करता हूँ, ये ठीक है, कोई बात नहीं है, ठीक है। तो कॉन्स्ट एरे बना दिया तुमने, अनचेंजेबल है, ओके। सो चलो दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। कितने क्वेश्चन हो गिन रहा है कोई? मैं नहीं गिन रहा हूँ, चलो कोई नहीं। चलो एक क्वेश्चन और करते हैं जिसमें तुम्हें क्या करना है, कॉन्स्ट एरे 1 सिंपल असाइन कर दो 1 2 3, 3 बस ज़्यादा नहीं। कॉन्स्ट एरे कंफ्यूज हो जाओगे वरना, 1 2 3, ठीक है, दो दो एरे क्रिएट करते हैं तो बहुत बेसिक। अब एक अपन को क्या स्टेट क्या करना है, एक स्ट्रिंग क्रिएट करनी है, ठीक है। स्ट्रिंग क्रिएट कर देते हैं, एरे नहीं, सिंपल स्ट्रिंग 1 2 3, ठीक है, सिमिलर टू एरे। अब कंडीशन क्या चेक करनी है, कोड क्या चेक करना है, ये तो वेरिएबल डिक्लेरेशन हो गया, हाल बता दोगे कि ये वेरिएबल है, ठीक है।
ठीक है, अब बताओ what is the output, output क्या होगा इसका? देखो सबसे पहले क्या हो रहा है, एरे कंपेयर हो रहा है, दोनों में सेम वैल्यू है तो इसका आंसर ट्रू आना चाहिए। और एरे वन, क्योंकि भाई ये तो वन एरे है, ये स्ट्रिंग है, क्या ही होगा इसके अंदर, ठीक है, तो कहाँ ही कम कंपेयर होगा, तो ये फॉल्स आना चाहिए। चलो इसका आउटपुट देखते हैं। टड़ा, ऊपर वाले का आया फॉल्स, नीचे वाले का आया ट्रू। अब कैसे समझो, समझना ज़रूरी है। देखो पहले में क्या हो रहा है कि array one to array two compare हो रहा है, डबल इक्वल है, ठीक है, यहाँ पे डबल इक्वल ट्रिपल इक्वल का भी चक्कर है, डबल इक्वल है, तो ये क्या कर रहा है, सबसे पहले इनके ऑब्जेक्ट के रेफरेंस को कंपेयर कर रहा है, वैल्यूज़ को कंपेयर नहीं कर रहा है कि एरे वन का ऑब्जेक्ट का रेफरेंस क्या है मेमोरी के अंदर एंड एरे टू का ऑब्जेक्ट का रेफरेंस क्या है मेमोरी के अंदर, दोनों के रेफरेंस अलग है, इसलिए उसने फॉल्स दे दिया। अब आ जाते हैं हम स्ट्रिंग के ऊपर। अब स्ट्रिंग और एरे वन में कंपैरिजन हो रहा है, तो यार देखो एरे वन के वेरिएबल्स को अब ये कन्वर्ट कर रहा है, क्योंकि हमारे पास टाइप कन्वर्जन होता है जावास्क्रिप्ट के अंदर। जावा में तो इतना कुछ है ही नहीं, जावा पाइथन वगैरह फेंक देगा, ले आओ, नहीं चल रहा ये सब, ठीक है। तो एरे वन के अंदर जो वैल्यू है एंड स्ट्रिंग के अंदर ये वैल्यू है वो कंपेयर कर रहे हैं, नहीं है तो देख लो एक बार। अगर जैसे मैं इसको वन टू थ्री की जगह फोर कर दूँ, फाइव कर दूँ, ठीक है, अब मैं एंटर करूँगा दोनों फॉल्स आ गया, तो वन बाय वन वो वैल्यू चेक कर रहा है। तो हमेशा मेमोरी मैनेजमेंट और टाइप कन्वर्जन या टाइप कैसे चेक हो रहा है वो ज़रूर याद रखना, ठीक है, ज़रूरी है। चलो एक question और लेके चलते हैं। टाइप कन्वर्जन की बात आ रही है या फिर आ, सिंपल एरे की बात आ रही है, ठीक है, मैं इसको क्लियर कर देता हूँ, स्क्रीन ऊपर रहेगी, ठीक है। अब मान के चलो हमने क्या करा कि एक ना एक हमने कॉन्स्ट एरे डिक्लेयर करा, सॉरी एक एरे नहीं, एक एक ऑब्जेक्ट जनरेट डिक्लेयर कर लेते हैं एक्स वन, ठीक है, एक ऑब्जेक्ट उसके अंदर एक वेरिएबल एक वैल्यू है ना, कॉन्स्ट बी सेम एक्स और इसके अंदर एक वैल्यू। अरे परेशान मत रहना है, पास ही लिख दे रहा हूँ <laughs> मैं बड़ी इसी से कंफ्यूज हो गए, ठीक है, अलग अलग नहीं है, एक ही है, है ना। अब मैं क्या कन्वर्ट कर रहा हूँ, इसको कंपेयर कर रहा हूँ console dot log A equal equal B, ये ट्रिपल इक्वल है रिमेंबर। और एक मैंने कंसोल डॉट लिखा जिसमें क्या लिखा मैंने, A dot X equal equal B dot X, ठीक है। अब दोनों का आउटपुट क्या होगा, पहले वाले का क्या होगा भाई, देखो अब तो मैंने ट्रिपल इक्वल लगाया है तो ए और बी अगर देखना पड़ेगा, तो ये क्या चेक करेगा। सो पहले वाले में क्या चेक कर रहा है आपका, ए और बी का ऑब्जेक्ट, एग्जैक्ट ऑब्जेक्ट, कि ये ऑब्जेक्ट सेम है कि नहीं मेमोरी के अंदर ट्रिपल इक्वल की वजह से, ठीक है। तो पहले वाले में क्योंकि भाई दोनों की मेमोरी तो अलग है, सेम जैसे मैंने बताया था पहले question में, तो इसका आंसर आएगा फॉल्स। अब यहाँ पे तो सिंपल दिख रहा है ना कि तुम्हें वैल्यू कंपेयर कर रहा है वो ए डॉट एक्स की और बी डॉट एक्स की, ऑब्जेक्ट तो है नहीं, ऑब्जेक्ट की मेमोरी तो है नहीं, ठीक है। तो इसकी भी वन है, इसका भी वन है वैल्यू, लेकिन इसमें भी एक तिगड़म है। आप ये तो देखो ये फॉल्स ट्रू आ गया, लेकिन अगर मैं इसको स्ट्रिंग कर देता हूँ कैरेक्टर मतलब, ठीक है। तो इसका आउटपुट क्या होगा, दोनों का फॉल्स हो जाएगा, क्योंकि जब हम ट्रिपल इक्वल करते हैं तो हमारा टाइप भी चेक होता है और वैल्यू भी चेक होती है, मतलब पहले वैल्यू चेक होगी, टाइप भी चेक होगा, राइट। ओके, एक थर्ड question लेके चलते हैं। थर्ड question यार बहुत ही मतलब, अ, वियर्ड है, तुम लोग पता नहीं जब इसको यूज़ करोगे ना बड़ा मज़ा आएगा, जैसे किसी रियल प्रोग्राम में यूज़ करोगे। सपोज करो एक एरे है ना, अब तुम्हें पता है जावास्क्रिप्ट के अंदर हम एरे के अंदर कुछ भी डाल सकते हैं, कुछ भी वैल्यू। तुम पहले, अ, एरे के अंदर एक में वेरिएबल में डाल दो इंट, दूसरे में डाल दो स्ट्रिंग, तीसरे में डाल दो बुलियन, फोर्थ, फोर्थ में डाल दो कोई ऑब्जेक्ट, सब चलेगा, ठीक है। तो मैंने जैसे पहले क्या करा, इलेवन डाल दिया, ठीक है। अब इलेवन के बाद एक डाल दिया नल, ठीक है। नल के, नल के बाद डाल दिया मैंने फॉल्स, इसके बाद डाल दिया मैंने ज़ीरो, ठीक है, ज़ीरो पर डालो, वन डाल दो, इसके बाद डाल दिया मैंने ज़ीरो, ठीक है। उसके बाद मैंने कोई इंटीजर या फिर एक स्ट्रिंग डाल दी एस, ठीक है। उसके बाद कोई ऑब्जेक्ट भी डिक्लेयर कर दो, वरना अनडिफाइंड लिख दो, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। और, अ, एक तो मैं ऐड कर लो इसके अंदर, इलेवन हो गया, नल फॉल्स सब कुछ तो आ गया, ट्रू डाल दो एक इसके अंदर, ठीक है, सब बुलियन वगैरह सब डाल दो, ठीक है। अब जी तुम्हारा एक एरे बना लिया तुमने, खूब बढ़िया, मतलब वो कहते हैं ना इंद्रधनुष बना दिया तुमने, एक रेनबो बना दिया, सात रंग है इसके अंदर, ठीक है, ये एक एरे बन गया। अब इसमें आपको क्या है कि इसमें बंदे ने आपसे ये पूछा एरे डॉट एक क्या है, सॉरी फिल्टर, फिल्टर तो पता होगा तुम लोगों को, है ना, फुल। अब फिल्टर मेथड होता है एक जो फिल्टर कर देता है वैल्यूज़ को एरे के अंदर से। अब इसका आउटपुट क्या होगा, मतलब तुम लोग देख के ऐसे चौंक जाओगे, मतलब कि क्या ही आ गया ये। पहले तो इसी को देख के कहोगे चमत्कार, ठीक है। अब इसका आउटपुट क्या होगा, अब यार देखो इसका आउटपुट ना, पहली बात तो ये फिल्टर तो पता है तुम लोगों को कि फिल्टर करता है या नहीं है, तो एक सीरीज है, देख लेना, जावास्क्रिप्ट में डाल रखी लिंक है ना, देख लेना। अब मैं इसको प्रिंट करता हूँ, देखो क्या क्या प्रिंट हुआ, इलेवन प्रिंट हुआ, नल नहीं प्रिंट हुआ, फॉल्स प्रिंट नहीं हुआ, वन प्रिंट हुआ, जीरो भी प्रिंट नहीं हुआ, एस प्रिंट हुआ, अनडिफाइंड भी प्रिंट नहीं हुआ, ट्रू प्रिंट हो गया। तो ये क्या करता है ना, आपका केवल जो वैल्यूज़ ट्रू हैं या ट्रू डिनोट करती हैं, अगर उनको कंपेयर करोगे तुम ट्रू से, तो केवल उनको ही ये फिल्टर करेगा और बाकी सबको हटा देगा। फिल्टर मतलब, अ, फॉल्सी वैल्यूज़ को फिल्टर कर देगा। अब फॉल्सी वैल्यू क्या है इसमें से, नल भी फॉल्सी है, फॉल्स तो फॉल्स है ही, ज़ीरो भी फॉल्स है, अनडिफाइंड भी फॉल्स है, राइट। तो दिस इज द थिंग कि, और पता है एक चीज़ और कर सकते हो इसके अंदर, अगर तुम ट्रू भी लिख दो, गलती से कोई तुम्हें बेवकूफ़ बनाने के लिए ये भी कर दे, देखो ट्रू भी नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि मैंने ये सिंबल लगा दिया इसके अंदर, ट्रू को उन्होंने फॉल्स कर दिया। मतलब बड़ी अजीब दुनिया है जावास्क्रिप्ट की, राइट। बस कितना टाइम हो गया वीडियो बनते बनते, पता ही नहीं चल रही है।
चलो पांच क्वेश्चन और करते हैं, पांच क्वेश्चन के लिए खत्म करते हैं ना। अब देखो चलो एक क्वेश्चन और करते हैं, वो है आपका लूप्स का, है ना। लूप में कैसे हम कोड लिखते हैं, तो एक फॉर लूप लिया जिसमें आई ले लिया, ठीक है। आई की तो बहुत मारी जाती है गंदे तरीके से, ठीक है। I less than ten, okay, क्योंकि जीरो से स्टार्ट हो रहा है, I plus plus, simple for loop, मतलब इतना सिंपल कि पूछो मत। अब इसमें हम थोड़ा सा मिलाएंगे सेट टाइम आउट, ठीक है, जिसमें आएगा मज़ा, क्योंकि सिंपल सिंपल से तो कोई मज़ा ही नहीं आ रहा था, ठीक है। अब कंसोल डॉट लॉग, अब इसका मैंने यहाँ पे दे दिया वैल्यू इज़ आई, ठीक है। अब इसको मैं बंद कर देता हूँ सेट टाइम आउट को, और लूप को भी बंद कर देता हूँ, तुम्हारी इच्छा ठीक है, ठीक है। अब मुझे बताओ इसका आउटपुट क्या होगा, क्या आउटपुट हो सकता है इसका। इसका आउटपुट सिंपल देखो मैं बताऊँ कि यार कुछ तो सोचो, कुछ तो होगा फ़र्क कि जैसे क्यों इंटरव्यू ने ये सेट टाइम आउट दिया। अच्छा खासा बिना सेट टाइम आउट दे हम बोलते थे कि भाई जीरो से टेन तक वो प्रिंट होगी वैल्यूज़, सेट टाइम आउट क्यों दिया सोचो, ठीक है। क्योंकि देखो सेट और यहाँ पे टाइमिंग भी नहीं दी, अच्छा खासा टाइमिंग दे देता कि हाँ भाई एक हज़ार या पाँच हज़ार, तो हम लगा लेते कि पाँच सेकंड में प्रिंट होगा, एक सेकंड में प्रिंट होता, बोलते थे कि भाई साहब पाँच सेकंड बाद आपकी वैल्यू प्रिंट हो जाएगी, ठीक है। और वैल्यू क्या प्रिंट होगी, चलो मैंने तुम्हें ये भी दे दिया कि एक सेकंड बाद एक हज़ार मिली सेकंड है यहाँ पे, तो एक सेकंड बाद ये प्रिंट होगा, लेकिन वैल्यू क्या प्रिंट होगी। पहले तो मैं रन करके दिखा देता हूँ। देखो ये आया है टेन टाइम्स, ये भी ध्यान रखना कंसोल के अंदर, ten time values ten, zero one two कुछ नहीं। अब देखो क्या हुआ कि तुमने पहली बात तो यहाँ पे वेयर देखा कि वेयर I declare हुआ है, ठीक है। तो वेयर I का क्या रहता है ना स्कोप आपका, वो लेक्सिकल स्कोप रहता है, मतलब आपकी वैल्यू जब तक सेट टाइम आउट तक गई नहीं है ना, तब तक फॉर लूप ने उसको आइटरेट कर लिया है और उसकी वैल्यू टेन डाल दी है प्लस प्लस करके, आपकी लास्ट वैल्यू आई टेन होगी भाई तुम्हें प्रोसेसिंग पता मिली सेकेंड्स में होती है, ठीक है। तो जब तक वो सेट टाइम आउट की प्रोसेसिंग तक जाएगा तब तक उसकी वैल्यू चेंज हो चुकी होगी, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ, उसकी वैल्यू टेन हो गई। अब उसने सेट टाइम आउट को तो रन करना ही है भाई, क्योंकि सेट टाइम आउट को तो होना है दस बार हमने लूप में डाल रखा है उसको, तो दस बार तो सेट टाइम आउट चलना ही चलना है, ऐसा तो है नहीं सेट टाइम आउट लास्ट में एक बार चल के रह जाएगा, दस बार चलना ही चलना है। तो वैल्यू तो ऑलरेडी कंस्ट्रक्ट हो गई दस, लेकिन उसको दस बार चलना पड़ा स्टिल, ठीक है। तो इसलिए आया आपका वैल्यू इज टेन, राइट। तो ये तो तुम्हारे क्वेश्चंस आउटपुट बेस, और भी क्वेश्चन है, ये पार्ट वन है, पार्ट टू भी आएगा, ठीक है। अगर तुम्हें लगता है कि कोई भी क्वेश्चन है जो तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है तो मुझे कमेंट में पेश करो। थोड़ा सा तुम्हें लगता है एक्साइटिंग है कि भाई ये वाला क्वेश्चन होना चाहिए हमारे वीडियो के अंदर, तो वो भी पेश कर देना, नेक्स्ट वीडियो में वो भी आएगा, ठीक है। सो, चलो मिलते हैं। और हाँ यार, जावास्क्रिप्ट का एक रिफ्रेशर पूरा आ रहा है जिसमें कंप्लीट स्टार्ट टू फिनिश तो नहीं है, लेकिन एक रिएक्ट की जो प्लेलिस्ट चल रही है ना उसके रेस्पेक्ट से जो भी जावास्क्रिप्ट तुम्हें आनी चाहिए, import, export, array destructuring, E S six, right, ये सब उसके अंदर कवर होगा। तो stay tune with Traidev, okay. जो के मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और यार मॉक इंटरव्यूज अगर तुम्हें देने हैं ना, प्लेलिस्ट चल रही है खूब अच्छा, तो मॉक इंटरव्यू जरूर दे देना। तब तक के लिए मिलते हैं, ठीक है, बाय बाय। ये हाथ क्यों ला रहा हूँ मैं?